जियां, आज 10th of January है और ICI ने CA Final और Intermediate के जो हैं, रिजल्ट्स डेक्लियर कर दिये हैं, अगर आपने भी एक्जाम्स दिये हैं, तो आप भी अपना रिजल्ट ICI की वेबसाइट पे जाके शेप कर सकते हैं सो रिजल्ट्स कुछ इस प्रकार हैं, जो CA Final है, उसमें Group 1 में around 65,000 candidates हैं या students से appear हुए थे, जिसमें से around 14,000 ने वो exam clear किया है, तो इसमें passing around 21% कर आए, Group 2 में 64,000 students जो हैं वो appear हुए थे, उसमें से 12,000 ने उसको clear किया है, और both group है, जो की main important चीज़ है, 29,000 students अपियर हुए थे, जिसमें से 3,200 students ने clear किया है, तो इसका जो ratio रहा है, वो है around 11%, तो इंडिया में इसका मतलब अभी जो November 2022 में CA Final के exams हुए हैं, उसमें 32,000 नई chartered accountants और बने हैं, जो की ICI ने जिनको promote किया है, पास किया है, तो इसका मतलब इंडिया में 32,000 और नई chartered accountants अब मुझूद हैं, अब बात कर लेता हूं, मैं ranks की, तो जो rank 1 है, वो हर्ष चौदरी जी है, New Delhi से, उन्होंने वो rank 1 प्राप्त की है, और उनके 800 में से 618 marks आये हैं, around and around 77% उनका result आया है, rank 2 है, शिखा जैन जी है, इन दौर से, जिनके आये है 800 में से 617, और rank 2 है, वो tie हुआ है, राम्य श्री ह आये हैं, out of 800, 617, और जो third rank है, वो मानसी अगरवाल जी है, New Delhi से है, वो भी, out of 800, उनको मिले है, 613, around 76% रहा है, तो ये है कुछ इस प्रकार से ranking, और अगर आपको नहीं पता है, मैं आपको criteria बता देता हूं, Chartered Accountancy exams का, तो आपको individual subjects में 40% marks लाने होते हैं, in aggregate 50% total score आपका हो होना चाहिए, जिस बज़े से आप Chartered Accountant का exam pass माना जाएंगे, और आपको Chartered Accountant की degree मिल जाएगी, इसी पीछ intermediate का भी result साथ ही साथ लॉंच किया है, थोड़ इसी में आपको उसके बारे में भी details बता देता हूं, group 1 में around and around 1,000,000 बचे appear हुए थे intermediate में से, जिसमें से 21,000 ने य परसेंट रहा है, इसमें, group 2 में 79,000 students हैं, जो इसमें appear हुए थे, जिसमें से 19,000 around students हैं, जो ने ये exam पास कर लिया है, और इसका passing percentage रहा है 24%, और जो बोध group है, जिसमें जिस student ने दोनों group पे अपीर किया है, वो students है 37,000, जिसमें से 4,700 students ने ये exam पास कर लिया है, जिसका ratio रह है 12%, तो इसमें अब देखने वाली बात ये है, कि जो हम CA final में भी देख रहे हैं और IPCC में भी देख रहे हैं, जो की intermediate है, 12% के around around है, final में 11 है, intermediate में 12% result रहा है, result decent है, उतना कम भी नहीं है, ज्यादा भी नहीं मैं कहुँगा, but main देखने वाली है कि number of students हैं, वो काफी समय में इस 2-3 साल में काफी कम हो गए हैं CA कोर्स में, reason being की काफी hard हो गया CA का कोर्स, और उस वज़े से students भी हैं काफी कम हो गए हैं, इसी वज़े से ICI ने इसको कोर्स को काफी इसमें changes किये हैं, और ज्यादा इसको students के लिए attractive बनाया है, और बहुत ही अच्छी opportunity है, और जो भी students प